हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gujarati kitchen Hindi में। आज मैं आपको गेहूं के आटे से बनाई हुई खारी बनाएंगे, वो भी बिना ओवन से और बहुत ही क्रिस्पी बनती है। चाय के साथ खाने में बहुत ही मज़ा आता है। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हमें आटा लगाना है, तो उसके लिए एक बड़ा सा बाउल ले लीजिए। यहाँ पे दो कप गेहूं का आटा लेना है, जो चपाती बनाते हैं। मेज़रमेंट कप से लिया है, आप कोई भी कटोरी से ले सकते हैं। यहाँ पे दो बड़े चम्मच सूजी ऐड लेना है, वो ऐड कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे एक चम्मच कुटा हुआ जीरा ऐड कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे चुटकी भर नमक ऐड करेंगे। उसके बाद यहाँ पे तीन बड़े चम्मच मोन के लिए तेल डालना है। हम तेल का यूज़ कर रहे हैं क्योंकि हम उसके बाद उसके ऊपर जो लेयर करने के लिए घी यूज़ करेंगे। तो तेल मैंने ऐड कर दिया है। अच्छे से मिक्स करना है पहले, ताकि अच्छे से तेल आटे के अंदर मिक्स हो जाए। अभी हमें आटा गूंदना है, तो यहाँ पे ज़्यादा गीला नहीं होना चाहिए या फिर ना ही ज़्यादा कड़ा होना चाहिए। तो यहाँ पे आपको थोड़ा-थोड़ा पानी लेना है और आटे को अच्छे से गूंद लेना है। तो करीब मैंने आधा कप से थोड़ा ज़्यादा पानी यूज़ किया है और जो जो मैंने यूज़ किया है नीचे मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख के आपको दे दूँगी, ताकि आपको आसानी रहे सामग्री लेने में। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिएगा। आटा गूंद गया है तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा तेल लगा लिया है ताकि आटा बहुत ही अच्छे से सेट हो जाए और फिर से अच्छे से उसको मसल लीजिए। जितना आटे को मसलेंगे उतना ही सॉफ्ट होगा। तो यहाँ पे आटे को लगा दिया है, सेट होने के लिए रख देना है ढक के करीब दस मिनट के लिए। तो यहाँ पे मैं ढक्कन लगा लूँगी। उसके बाद यहाँ पे घी लिया है, करीब तीन बड़े चम्मच घी को गर्म किया है। और उसके बाद यहाँ पे आपको लेना है कॉर्नफ्लोर, या फिर आप चावल का आटा ले सकते हैं या फिर मैदा भी ले सकते हैं। तो तीन बड़े चम्मच कॉर्नफ्लोर लिया है, घी यहाँ पे लेना है। अच्छे से मिक्स करना है, अच्छे से एक प्यूरी बना लेनी है कुछ इस तरीके से। तो बस हमारी ये प्यूरी तैयार हो चुकी है, स्लरी। तो अभी हमें आटा गूंद लिया है तो उससे चपाती बेलनी है। तो आटे को फिर से एक बार ही मसल लेंगे और मीडियम साइज़ के हमें पेड़े तैयार कर लेने हैं। जैसे रोटी बनाते हैं बस वैसे ही आपको तैयार कर लेना है। तो बस यहाँ पे मैं सारे पेड़े तैयार कर लूँगी इस तरीके से। अभी हमें एक बड़ी सी चपाती बेलनी है, तो आपको ना ही ज़्यादा मोटी बेलनी है ना ही ज़्यादा पतली बेलनी है। जैसे हम रोटी बनाते हैं बस आपको वैसी ही बेलनी है। तो इस तरीके से आपको बेल लेना है। यहाँ पे आपको सूखा आटे की ज़रूरत पड़े तो थोड़ा आप डस्ट करके ले लीजिए। बस तो सेम तरीके से आपको ऐसे ही चपाती बेल लेनी है। तो यहाँ पे मैं पहले दो से तीन चपाती बेल लूँगी।
उसके बाद आपको साइड पे रखते जाना है। तो तीन चपाती बेल दी है। ऊपर जो हमने स्लरी बना के रखी है वो अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। इवन आपको स्प्रेड करना है या फिर आप हाथ से भी लगा सकते हैं। तो बस यहाँ पे मैंने लगा दिया है। थोड़ा सा डस्टिंग के लिए आटा छिड़क लेंगे, कॉर्नफ्लोर ही छिड़कना है। उसके बाद उसके ऊपर दूसरा लेयर के लिए दूसरी चपाती लगा के इस तरीके से सेम तरीके से आपको कॉर्नफ्लोर लगा देना है, स्लरी लगा देनी है। तो यहाँ पे मैंने तीसरी रोटी को भी लगा दिया है और कॉर्नफ्लोर भी छिड़क लिया है। नीचे से हमें टाइट करके रोल करना है और एक ही दिशा में आपको सामने लाना है और उसके बाद आपको यहाँ पे कट कर लेना है रोल को। तो यहाँ पे मैंने रोल को कट कर लूँगी, मीडियम साइज़ के हमें कट कर लेना है। तो बहुत ही आसानी से ये कट हो चुके हैं। तो चलिए अभी आपको उसको प्रेस करना है। बस आपको इसी तरीके से प्रेस करना है, सीधा ही आपको प्रेस करना है इसी तरीके से, और उसको हल्के हाथ से बेल लेना है, जैसे हम खारी का शेप है वो दे देंगे। तो बस यहाँ पे मैंने हल्के हल्के हाथ से उसको बेल दिया है। आप थोड़ा साइड से कट कर लीजिए ताकि ये शेप इवन हो जाए। सेम तरीके से आपको तैयार कर लेना है। तो यहाँ पे सेम तरीके से मैंने तैयार कर लिया है। तेल को गर्म करने के लिए रख दिया है पहले से ही। तो बस यहाँ पे गैस की आंच मीडियम रखनी है और आपको उसको फ्राई करना है। तो यहाँ पे तेल अच्छे से गर्म हो चुका है, उसको ऐड करेंगे और गैस की आंच ज़्यादा नहीं रखनी है, मीडियम फ्लेम में ही उसको फ्राई करना है। तुरंत नहीं पलटाएंगे, जैसे ये फ्राई होके ऊपर आ जाएगी आपको उसको पलटाना है। तो आप देखेंगे कि एकदम अच्छे से लेयर खुल गए हैं, यानी कि बहुत ही अच्छे से ये क्रिस्पी हो चुकी है, बबल्स आने कम हो चुके हैं। तो अभी हम उसको निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छे से खस्ता वाली कुरकुरी क्रिस्पी हमारी आटे से बनी हुई खारी बनके तैयार हो चुकी है। लेयर भी आप देख सकते हैं। तो आप भी ये रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कर आपने रेसिपी ट्राई करके नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और ऐसी ही नई नई रेसिपी के लिए Gujarati Kitchen Hindi को सब्सक्राइब कीजिएगा। रेसिपी गुजराती में देखना चाहते हैं तो गुजराती किचन को भी सब्सक्राइब कीजिएगा और रेसिपी को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलती हूँ एक ऐसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।